हलो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे नोटिक स्पाउडर क्यों लगाया जाता है वो लगाते कैसे हैं इसका उपयोग डोग और कैट या बड़े अनिमल्स में भी कर सकते हैं पहले तुम यह बात करेंगे कि क्यों लगाया जाता है कुट्य के बालों में देखोगे चीचडे कलीले पिस्चू जो मिये में होते हैं कि यह हो रहे हैं तो इसलिए लगाया जाता है इनोटिक स्पाउडर नोटिक स्पाउडर यह जेहरेला होता है आप इसका प्रियोग अपने मुग के उपर मास्क या रुमाली बांद के या लगा के करें इस अब मिसका उपयोग उपयोग नाने से एक पहले लगा दे और उसके एक गंटे वाद में नाने के बाद में लगा दे आपने अभी तक यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके हमारा पहले सब्सक्राइब करिए आप अपने डोग को ऐसी जगे पर लेकर जाएं जहां पर कुछ दिवार या थोड़ी कुछ उपर हो फिर आपको लगाने में आसानी होएगी बस देखो ऐसे थोड़ा डालके और बालों को थोड़ा पिछे से उपर की तरफ देखो ऐसे ऐसे करके देरे देरे थोड़ा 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 ऐसे पूरे शरीर पर जहां पर देखो यहां ऐसे लगाती है पिछे की तरफ लेकर जाके और इसके देखो यहाँ पर इसकी नाख के उपर मत डालना और आख्यों के उपर मत डालना बाकी पूरे सरीर पर लगा देना टेक्स देरे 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 उतर जाएंगे एक डेड़ गंटे में ही में जहां पर देखो अब यहां पर थोड़ा हाथ में लेके हम यहां पर नीचे कई बार जैसे नीचे रह जाते हैं यह को पैर के पास में कई बार इसकी इस वह होता है गिम्ली यहां पर नहीं लगतlaudा है तो ऐसए थोड़ा लेके और ऐसे लगा दो देखो आप इसमें देखो ऐसे कान में थोड़ा साग डाल के और ऐसे थोड़ा मसल दो जिससे की जो कान के है ना कान में भी होंगे वो मर जाएंगे दूसरे में भी और नाख का और आखों का विशेश करके द्यान करके उनमें मर डाल देना प्रोप्लम हो सकती है लाइक और सस्क्राइब कर दो